नमस्कार दोस्तों आप देख रहे है हिंदी नियूज। जिस बेटी की शादी के लिए मा ने बेचा था घर, उसने साथ रुदे सड़क पर छोड़ा। जिसने उनका इलाज करवाया। उनकी साड़ी में साथ रुपए बंदे थे और कुछ जरूरी कागजात मिले। इसके आधार पर अब उस संस्था के लोग उस महिला को परिवार से मिलाने में जुट गए हैं। संस्था को सूचित किया। संस्था के लोगों ने उन्हें शहर के एक प्राइवेट हॉस्पिटल के डॉक्टर सर्वेश्ट रिपाथी को दिखाया, वहीं उनका इलाज हुआ। संस्था के लोगों की रिक्वेस्ट पर डॉक्टर ने उस महिला को अपने ओल्ड एज होम में रहने की परमिशन दे दी। हेलपिज इंदिया के डिप्टी डाइरेक्टर पीपी सिंग और मेंबर रश्मी मिश्रा ने बताया, महिला की हालत इतनी खराब थी कि वो अपने घर का पता तक नहीं बता पा रही थी। राहगीर की सूचना पाकर जिस टाइम हम उसे गोलागंज देखने गए, उस टाइम उनके दुपट्टे में 60 रुपए बंदे थे। जब वहाँ से उन्हें ओल्डेज होम लाया जा रहा था, तभी वो पैसे कहीं गिर गए। हमने रुंधने की कोशिश भी की, लेकिन वो पैसे वहाँ पर नहीं मिले। कहीं साजिश के तहट तो नहीं छोड़ी गई मांग। हेल पीज इंदिया के लोगों ने बताया, महिला को जिस हालत में गोलागंज से उठा कर ओल्डेज होम लाया गया था और तलाशी के दौरान जो सामान मिले उससे कई सारे सवाल पैदा होते हैं। सवाल ये कि इतनी शाम को ये महिला अपने घर से गोलागंज मजार के पास अकेले आई कैसे? उसके पास बरतन, दवाई और कपड़े मिलने का क्या मतलब है? क्या इन्हें महिला को किसी खास मकसद से जान बूज कर छोड़ा गया है? मा ने उठाया अपनी बेटी के जुल्मों पर से परदा. महिला ने होश आने पर हेल पेज इंडिया संस्था के लोगों को बताया, उनका नाम मखाना देवी है. उसके हस्बेंद दुरगा प्रसाद अमीनाबाद के होटल में काम करते थे. उनकी अबडेत हो चुकी है. बड सीता है. उनकी भी शादी हो चुकी है, और वे भी अपने ससुराल में हैं. तीनों बेटियों की शादी मकान बेच करकी, उसके बाद से मैं बड़ी बेटी कुमवारी के साथ उसके घर पर ही रह रही थी. लेकिन उसको मेरा रहना बोज लग रहा था. इसलिए वो मुझे ले ती हूँ. घन्यवाद.